Hello guys, welcome to rutu'skitchendiary. आज हम बनाएंगे chicken curry. चलो बनाते हैं। मैंने लिया है लहसुन, अदरक और हरा धनिया का पेस्ट, हल्दी, धनिया पाउडर, coriender leaves और वन के जी चिकन। अब इसमें हम सारे मसाला डालेंगे। ये जो लहसुन, अदरक और हरा धनिया का पेस्ट है, इसमें भी, इसमें मैंने बहुत ज़्यादा नमक डाला था, इसलिए मैंने नमक का आपको यूज़ किया और दिखाया नहीं। इसमें नमक मैंने डाला है पहले से, ठीक है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा coconut powder, ताकि इससे अच्छा सा थिकनेस आए हमारे सूप में। मैं पहले आपको सूप बना के दिखा रही हूँ, उसके बाद हम, अ, करी बनाएंगे सूप की, सूप से, ठीक है। और इससे ऊपर जाएगा एक स्पून oil. इसे हम अच्छी तरह से mix करेंगे। mix करने के बाद हम पाँच मिनट के लिए इसे रे-, रेस्ट करने के लिए रखेंगे। और आपके पास ज़्यादा टाइम हो तो आप ज़्यादा टाइम रख सकते हैं, ठीक है। मेरे पास ज़्यादा टाइम तो नहीं था, मैंने फटाफट से बनाया है। मैंने दो बड़े स्पून oil डाला है और एक media size का प्याज मैंने कट करके लिया है। इसे हम अच्छी तरह से भूनेंगे जब तक हमारा प्याज गोल्डन ब्राउन नहीं होता, ठीक है। इसे अच्छी तरह से ऐसे ही मिलाते जाओ, mix करते जाओ, अच्छे से भूनो। अच्छे से भूनना चाहिए, अच्छे से गोल्डन ब्राउन होना चाहिए, तभी अच्छा फ्लेवर आता है हमारे सूप में, ठीक है। अब इसमें मैं ऐड करूँगी लहसुन अदरक का पेस्ट। हम जितना ज़्यादा लहसुन अदरक यूज़ करेंगे उतना ही टेस्टी हमारा सूप और chicken curry बनेगी, ठीक है। इसको डालने में कंजूसी मत करो। ये देखो हमारा प्याज और लहसुन अदरक पेस्ट अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ चिकन को। इसे भी अच्छी तरह से mix करो, अच्छे से भुनो, mix mix mix. ये जब तक खुद का पानी ना छोड़े तब तक हम इसमें एक्स्ट्रा वाटर का यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। इसे ढककर पाँच मिनट के लिए पकाएंगे, ये खुद का पानी छोड़ना स्टार्ट करेगा, ठीक है। ये देखो खुद का पानी उसने छोड़ दिया है। अब इसमें मैं ऐड करूँगी ये हॉट वाटर। इसे अच्छी तरह से mix करना है। अच्छे से mix करने के बाद हम इसे ढककर, अ, थ्री सीटियाँ होने तक रखेंगे। ज़्यादा सीटियाँ मत होने दो, नहीं तो ये बहुत ही गीला गीला बनेगा, ठीक है। और ऊपर से मैंने थोड़ा सा नमक डाला, मुझे नमक कम लग रहा था, आपके हिसाब से नमक डालिएगा। ये देखो कितना प्यारा लग रहा है हमारा सूप। ये इसे हम इसे कवर करके थ्री मिनट के लिए, अ, थ्री सीटियाँ होने तक पकाएंगे। ये देखो हमारा सूप रेडी है। मैं आपको कट करके दिखाती हूँ पीस। ये देखो अच्छे से गल चुके हैं। दालचीनी, इलायची, ginger स्लाइस किए हुए, लहसुन अदरक पेस्ट, home made masala है ये, garam masala, चना दाल powder, coriender powder, red chilli powder, coriender leaves, ambari chatpata masala और दो बड़े साइज़ के प्याज मैंने बारीक चॉप किया है, ठीक है। अब हम तड़का लगाएँगे। थ्री बड़े स्पून मैंने oil लिया था, इसमें एक कटोरी प्याज डाला है, या कि दो बड़े साइज़ के प्याज को कट करके मैंने डाला है। अब इसमें डाल रही हूँ दालचीनी और इलायची, एक स्लाइस किए हुए ginger. इसे हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएँगे। हम ज़्यादा मसाले इसमें नहीं ऐड कर रही हूँ मैं, सिंपल तरीके से आपको करके बता रही हूँ। अब इसमें जाएगा ये coconut powder, एक छोटी कटोरी लिया है मैंने, लगभग थ्री बड़े स्पून होंगे। इसे भी अच्छी तरह से mix करना है। ये देखो mix होगा। अब हम इसमें डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट, इसे भी अच्छी तरह से भूनेंगे और भूनने के बाद हम इसमें ऐड करते जाएँगे हैं हमारे सारे मसाले, coriander powder, red chilli powder, ambari chatpata masala, ये बाज़ार में मिल सकता है आपको। garam masala है ये, और इसे अच्छी तरह से हम mix करेंगे। अब ये home made masala है, ये हमारी दादी मम्मियाँ घर में बना के रखती है ना, वन ईयर के लिए स्टोर करके रखती है, वही मसाला मैंने यूज़ किया है। और इसे अच्छी तरह से पकाएंगे और soup का ही पानी हम इसमें यूज़ करेंगे, एक्स्ट्रा वाटर नहीं यूज़ करना है हमें। ये देखो मैंने soup का ही वाटर इसमें डाला है, तभी हमारी करी एकदम बढ़िया टेस्टी लगती है, अच्छा खाने में फ्लेवर भी लाता है और इसका स्मेल भी बहुत अच्छा आता है। और ऊपर से मैंने थोड़ा सा coriender leaves डाले हैं, इसे अच्छी तरह से पकाएं। पानी को हम थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे, एकदम से नहीं डालेंगे, ठीक है। मैंने इसे थोड़ा थोड़ा करके पूरा soup इसमें अन, इसके अंदर डाला है। और soup आपको ऐसे ही पी सकते हैं, खा पीने में बहुत ही हेल्दी रहता है soup. जिस इसे अच्छे से हम कोरिएंडर से गार्निश करेंगे। ये देखो हमारी chicken curry एकदम बनके रेडी है। हम एक बैटर बना बैटर बना रहे हैं। ये हरा चना दाल का बैटर है। इसे डालने से हमारे ग्रेवी में बहुत बढ़िया थिकनेस आता है। इसे उबाल आने के बाद हम इसमें ऐसे डालेंगे, तुरंत इसको हम mix करेंगे, नहीं तो इसमें लम्स बन सकते हैं उसके, इसलिए इसे हिलाना है थोड़ा सा। और ये देखो हमारी ग्रेवी अच्छे से बन के रेडी है, ज़्यादा पतली भी नहीं है और ज़्यादा गाढ़ी भी, एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है, ठीक है। ये हमारी ग्रेवी बन के रेडी है। मैं आपको इसे सर्व करके भी दिखाती हूँ। ये देखो ऊपर से थोड़ा सा और हरा धनिया डाल रही हूँ। इसे एक उबाल आने तक हम इसे रखेंगे। ये देखो अच्छे से उबाल आ रहा है, हमारी ग्रेवी एकदम बन के रेडी है। और ये परफेक्ट बन चुकी है। इसका कलर, उसका थिकनेस एकदम परफेक्ट बन चुका है और इसका स्मेल तो बहुत ही आ रहा है, खाने में बहुत टेस्टी बनी थी। ठीक है, देखो इसका कलर कितना बढ़िया आ रहा है। चिकन तरी तरी करी बहुत बनी अच्छे बन बनी है। मैं आपको इसे सर्व करके दिखाती हूँ। ये देखो मैंने इसे सर्व किया है। फाइनली आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा आपको रेसिपी मेरी कैसी लगी और मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड कमेंट करना मत भूलिएगा। आप मेरी, आप भी ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करिए और मुझे कमेंट में बताइएगा आपकी रेसिपी कैसी बनी थी और मेरे बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, हम फिर मिलेंगे।